तो दोस्तों आज 19 मई 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर जिसका आज क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ। तो इसका इंपैक्ट आपको नेक्स्ट डे यानी सोमवार के दिन जैसे ही बाजार ओपन होगा जरूर देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर। अब चलिए दोस्तों बिना किसी टाइम वेस्ट किए एक एक करके शेयर्स का नाम और ये सारे कंपनी का शेयर कैसा परफॉर्म किया क्वार्टर फोर के अंदर आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूं। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो सबसे पहले दोस्तों लॉटरी लगने वाला परफॉर्म दिया, जी हाँ दोस्तों ऐसा ही कुछ परफॉर्म दिया पंजाब नेशनल बैंक ने इस बार क्वार्टर फोर में। शेयर आज की रेट पे दो परसेंट ऊपर जाकर क्लोजिंग दिया करीब करीब पचास रुपए के आसपास। तो चलिए दोस्तों मैं आपके सामने प्रेजेंट करता हूँ कि इस बार यानी मार्च क्वार्टर में कंपनी कौन सी सेगमेंट पे कितना ग्रोथ हुआ है। तो देखिए यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे अलग-अलग, अ, क्वार्टर का रिजल्ट है। बेसिकली हम यहाँ पे ईयर ऑन ईयर साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले शुरू करेंगे लास्ट ईयर से। मार्च 22 में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था उन्नीस हज़ार नब्बे करोड़ रुपए। ध्यान से देखना दोस्तों, हर एक नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्नीस हज़ार नब्बे करोड़ से सीधा सीधा बढ़ के इस बार हो चुका है चौबीस हज़ार तीन सौ पाँच करोड़, मतलब करंट क्वार्टर मार्च 23 में। अच्छी बात है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बहुत शानदार ग्रोथ देखने को मिला टोटल, अ, रेवेन्यू के अंदर। दिसंबर क्वार्टर की बात करें यानी लास्ट क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था बाईस हज़ार आठ सौ आठ करोड़ रुपए। तो सीधी सी बात है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इंक्रीज हुआ, ईयर ऑन ईयर भी इंक्रीज देखने को मिला। तो अल्टीमेटली जिस वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो मल्टीपल टाइम दोस्तों बढ़ चुका है। मल्टीपल टाइम मतलब अस्सी परसेंट सत्तर परसेंट नहीं, का मतलब काफ़ी गुना यहाँ पे हो चुका है। लास्ट ईयर पे कंपनी का नेट प्रॉफिट का नंबर था तीन सौ अड़तालीस करोड़ रुपए और इस बार दोस्तों लगभग छः गुना के ऊपर हो चुका है। मतलब करीब करीब देखा जाए तो पाँच सौ परसेंट के ऊपर कंपनी इस बार प्रॉफिट कमाया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अब ये तो ईयर ऑन ईयर हो गया, इवन क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी आप देख सकते हो कैलकुलेट करके कि करीब करीब देखा जाए ऑलमोस्ट ढाई गुना के ऊपर कंपनी नेट प्रॉफिट कमाया। लास्ट क्वार्टर दिसंबर 22 में कंपनी का नेट प्रॉफिट का नंबर था सात सौ पंद्रह करोड़ रुपए, इस बार जो कि बढ़ के हो चुका है एक हज़ार आठ सौ छिहत्तर करोड़ रुपए। तो बहुत ही आप बोल सकते हो कि अनबिलीवेबल, अ, प्रॉफिट या बोल सकते हो कि परफॉर्मेंस, अ, बैंक द्वारा हमें देखने को मिला। अब देखिए इसका इंपैक्ट कुछ हद तक आज भी देखने को मिल गया। अब देखिए मार्केट आज थोड़ा बहुत शुरू शुरू में तो वॉलेटाइल था, बट क्लोजिंग के समय थोड़ा बहुत रिकवरी भी देखने को मिला, ये बात भी एकदम सही है। बट बैंक निफ्टी के अंदर प्रॉपर तरीके से हमें जो रिकवरी देखना था, कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स ब्रेक होना, वो सारे हमें चीज़ देखने को नहीं मिला। तो मोस्ट प्रोबेबली देखिए इसका इंपैक्ट हमें, अ, बाजार जब ओपन होगा नेक्स्ट डे मंडे के दिन देखने का पूरा पूरा चांस है। लास्ट एक महीने पे वैसे ही अगर देखा जाए शेयर देखिए, अ, फिफ्टी फोर रुपीज़ तक पहुंच गया था, उसके बाद एकदम से स्लैश हुआ, फिर देखिए अभी धीरे धीरे रिकवर कर रहा है। तो अगर मार्केट के साथ मिल गया मोस्ट प्रोबेबली मंडे के दिन एक बढ़िया ग्रोथ हो सकते हैं या जंप हो सकते हैं, ठीक है। ये हो गया दोस्तों पीएनबी। नेक्स्ट हम बात करेंगे मेटल सेक्टर का एक दिग्गज, अ, कंपनी जेएसडब्ल्यू स्टील लिमिटेड। ये तो निफ्टी का शेयर है, हम सभी को मालूम है। तो जेएसडब्ल्यू स्टील का शेयर आज क्लोजिंग दिया छह सौ तिरानबे रुपये पे मामूली सा तेजी के साथ। तो फिलहाल आज मार्केट क्लोज हो जाने के बाद जेएसडब्ल्यू स्टील का क्वार्टर फोर का रिजल्ट आउट हुआ। अब चलिए दोस्तों मैं आपके सामने प्रेजेंट करता हूं कि इस बार कंपनी द्वारा कैसा परफॉर्मेंस देखने को मिला। ध्यान से देखना दोस्तों, बड़े कंपनी है, नंबर्स भी काफ़ी बड़े हैं। तो देखिए सबसे पहले लास्ट ईयर पे मतलब मार्च 22 में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था छियालीस हज़ार आठ सौ पचानबे करोड़ रुपए, जो कि इस बार ऑलमोस्ट फ्लैट आप बोल सकते हो कि थोड़ा बहुत इंक्रीज देखने को मिला, मतलब कोई बहुत बड़ा चेंजेस देखने को नहीं मिला, थोड़ा सा बढ़ के छियालीस हज़ार नौ सौ बासठ करोड़ रुपए आसपास पहुंच चुका है। Total income year on year basis पे कोई बहुत बड़ा ग्रोथ देखने को नहीं मिला, बट क्वार्टरली अगर हम बात करें काफ़ी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला, उनतालीस हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़ से सीधा सीधा छियालीस हज़ार नौ सौ बासठ करोड़ पे पहुंच चुका है। मार्जिन की बात करें, मार्जिन दोस्तों जैसे कि क्वार्टरली हमें इंक्रीज देखने को मिला ग्यारह परसेंट से बढ़ के सत्रह परसेंट हुआ, ठीक वैसे ही दोस्तों सिमिलरली ईयरली हमें ड्रॉप देखने को मिला, ट्वेंटी परसेंट से गिर के सत्रह परसेंट पे पहुंच चुका है। तो जिस वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा कि कंपनी लास्ट ईयर पे ध्यान देखना कि कंपनी का टोटल इनकम लास्ट ईयर में काफ़ी अच्छा था, मार्जिन भी काफ़ी अच्छा था, बट उसके बावजूद भी आप देख सकते हो इसका जो नेट प्रॉफिट है ईयरली बहुत ज़्यादा ग्रोथ हुआ है। इसके पीछे एक्चुअल रीज़न है कि लास्ट ईयर पे कंपनी टैक्स बहुत ज़्यादा पे किया था। आप देख सकते हो टैक्स इसके पी पहले अगर हम बात करें बिफोर, देखिए जो कि मतलब प्रॉफिट बिफोर टैक्स वो आप देख सकते हो पाँच हज़ार चौहत्तर करोड़ रुपए, जो कि इस बार कितना हुआ चार हज़ार दो सौ उनचास करोड़ रुपये। ये सारे जो छोटे छोटे पॉइंट है इसको ऑब्जर्व कीजिए, क्योंकि लास्ट ईयर पे टैक्स ज़्यादा दिया था कितना चौंतीस परसेंट, और इस बार कितना चौंतीस से बहुत कम, आधे से भी कम, सिर्फ और सिर्फ बारह परसेंट, जिस वजह से बेसिकली कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो ईयरली बेसिस पे बात करें देखिए तीन हज़ार तीन सौ तैंतालीस करोड़ से बढ़ के तीन हज़ार सात सौ इकतालीस करोड़ पे पहुंच चुका है। बट अच्छी बात यह है कि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट वो देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मल्टीपल टाइम्स हमें ग्रोथ देखने को मिला, सीधे सीधा चार सौ चौहत्तर करोड़ से बढ़ के तीन हज़ार सात सौ इकतालीस करोड़ पे पहुंच चुका है। तो दोस्तों आपको कैसा लगा जे एस डब्ल्यू स्टील का रिजल्ट <coughs> सॉरी और इसका इंपैक्ट मंडे के दिन बाजार ओपन होने के साथ साथ कैसे देखने को मिलेगा, आप मुझे कमेंट के थ्रू बोल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे मुथूट फाइनेंस लिमिटेड। तो देखिए मुथूट फाइनेंस के ऊपर इसके भी मैं पहले बहुत बार बोला था कि मुथूट फाइनेंस जिस पर्टिकुलर सेगमेंट के काम करता है इस सेगमेंट पे आपको कोई बहुत बड़ा ग्रोथ देखने को नहीं मिला, गोल्ड लोन सेगमेंट। तो सेम टू सेम आज की डेट पे सेम टू सेम वही चीज़ देखने को मिला कि प्रॉफिट तो हुआ, प्रॉफिटेबल कंपनी है क्योंकि, बट प्रॉफिट के अंदर कोई बहुत बेहतरीन ग्रोथ देखने को नहीं मिला। मैं आपको सामने रखता हूँ, ये देखिए लास्ट ईयर पे कंपनी का जो नेट प्रॉफिट का नंबर था एक हज़ार छः करोड़ रुपए, इस बार दोस्तों सिर्फ और सिर्फ तीन करोड़ इंक्रीज हुआ, लगभग एक हज़ार नौ करोड़, मतलब जीरो पॉइंट थ्री परसेंट की ग्रोथ देखने को मिला। सेम टू सेम दोस्तों जो कि कंपनी का टोटल इनकम साढ़े आठ परसेंट से भी कम, एट पॉइंट फोर परसेंट हमें ग्रोथ देखने को मिला। लास्ट ईयर पे टोटल इनकम का नंबर था तीन हज़ार इक्कीस करोड़ रुपए, इस बार बढ़ के हो चुका है तीन हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपये। तो बहुत ही म्यूटेड ग्रोथ हमें देखने को मिला या म्यूटेड परफॉर्मेंस देखने को मिला मुथूट फाइनेंस के द्वारा। तो जिस वजह से इसके पहले भी मैं कई बार अलर्ट कर चुका हूँ कि देखिए गोल्ड लोन सेगमेंट पे आई थिंक आपको रिटर्न बहुत uh, अच्छा ना मिलने का चांसेस ज़्यादा है। जैसे कि आप देख सकते हो लॉन्ग टर्म में इतना शानदार कंपनी, मतलब कंपनी का फंडामेंटल नो डाउट बहुत ही अच्छी है, बट उसके बावजूद भी आप देख सकते हो कोई बहुत बड़ा रिटर्न देखने को नहीं मिला। बाकी देखिए आपके ऊपर डिपेंड करता है और आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताना।
लास्ट एंड फाइनल शेयर मतलब कंपनी जो है आज रिजल्ट आउट और बहुत अच्छे रिजल्ट प्रेजेंट किया। मतलब मैं बोलना चाहूँगा लॉस हुआ है, मानना पड़ेगा लॉस हुआ, बट पेटीएम की तरह लॉस काफ़ी कम हो चुका है, श्रिंक हो चुका है। जोमैटो, जोमैटो का भी आज दोस्तों मार्केट क्लोज हो जाने के बाद ही बेसिकली रिजल्ट आउट हुआ, तो इसका इंपैक्ट भी आपको मंडे सोमवार के दिन बाजार ओपन होने के साथ साथ देखने को मिलेगा। कंपनी दोस्तों बहुत ज़बरदस्त, अ, यहाँ पे ग्रोथ मेंटेन किया, मानना पड़ेगा। टोटल इनकम के अंदर बहुत शानदार ग्रोथ है, 1212 करोड़ लास्ट, अ, ईयर मार्च 22 में नंबर था। टोटल इनकम का इस बार बढ़कर हो चुका है दो हज़ार छप्पन करोड़ रुपए। Even quarter on quarter basis पे भी काफ़ी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला, उन्नीस सौ अड़तालीस करोड़ से सीधा सीधा दो हज़ार करोड़ के ऊपर पहुंच चुका है। कंपनी का जो मार्जिन पहले एकदम से बहुत ज़्यादा नेगेटिव में था, माइनस थर्टी सेवन परसेंट, वो काफ़ी आप देख सकते हो पॉजिटिव में तरफ बढ़ रहा है, लगभग माइनस इलेवन परसेंट पहुंच चुका है। मतलब कंपनी जो अपने मार्जिन के ऊपर भी बहुत बढ़िया काम कर रहा है, जिस वजह से अल्टीमेटली कंपनी का जो नेट लॉस है, लॉस हुआ है ये मानना पड़ेगा, लॉस हुआ है, बट लॉस काफ़ी हद तक कम हो चुका है। कितना, 360 करोड़ से सीधा सीधा एक सौ अट्ठासी करोड़, बहुत अच्छा काम किया मैं बोलूँगा, बट स्टिल कंपनी इज एक लॉस मेकिंग कंपनी है। तो ये भी आपको दिमाग में होना चाहिए कि company completely profit making company बन नहीं गया, बट आशा रखता हूँ कि फ्यूचर में यानी भविष्य में जरूर ये प्रॉफिटेबल कंपनी बन जाएगा। पेटीएम भी बन सकता है, पेटीएम भी इस बार हमने देखा काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, हो सकता है कि एक दो क्वार्टर बाद वो भी प्रॉफिट में आ गया। जोमैटो भी हो सकता है कि एक दो क्वार्टर या तो नेक्स्ट क्वार्टर में आ गया प्रॉफिट में। कंपनी अच्छा काम करे, इतना मैं आपको बोल के रखना चाहता हूँ। तो ये कुछ कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ। अच्छा, और एक चीज़ मैं बोल के रखना चाहता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में अपडेट दूंगा मैं आपको एम सुमी का। आज एम सुमी का रिजल्ट आउट हुआ, मदरसन सुमी वायरिंग का, तो उसका अपडेट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे चार ऐसे कंपनी का शेयर जिसका कल यानी सैटरडे के दिन रिजल्ट आउट होगा, इसको भी थोड़ा नोट डाउन कर लेने। बट उसके पहले दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। बालाजी अमाइंस लिमिटेड, इसका शेयर आज तीन परसेंट गिरावट में क्लोजिंग दिया, इसका कल यानी सैटरडे के दिन रिजल्ट आउट होगा। Most important share last, uh, quarter में यानी क्वार्टर थ्री में कुछ खास परफॉर्मेंस दिखा नहीं पाया, जिस वजह से शेयर क्रैश हो गया था, तीन हज़ार के नीचे पहुंच गया। आज भी शेयर लगभग दो परसेंट की गिरावट में क्लोजिंग दिया। डीवी स्लैब, तो डीवी स्लैब का कल यानी बीस तारीख को रिजल्ट आउट होगा, इस तो इसके ऊपर भी नजर रखना। सेम टू सेम टाइम पे मैं आपको अपडेट दे दूंगा और रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना दोस्तों। हर रोज़ कुछ ना कुछ कंपनी का रिजल्ट आउट हो रहा है और हर रोज़ मैं आपको इसका अपडेट दे दूंगा। अतुल ऑटो बहुत शानदार कंपनी है, कोई बहुत बड़ा कंपनी नहीं है, फिर भी अच्छी कंपनी, इसके ऊपर भी नजर रखना, इसका भी कल रिजल्ट आउट होगा। लास्ट एंड फाइनल शेयर दोस्तों, ये सरकारी कंपनी, अच्छी company, BEL Bharat electronic, uh, electronics limited, इसका भी कल रिजल्ट आउट होगा, इसके ऊपर भी अपडेट सेम टू सेम इसी टाइम पे दे दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।